Hello friends, welcome back to our channel Afrin dress designer. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ये ब्यूटीफुल saree se lehenga की cutting और stitching का full tutorial step by step बताऊंगी। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ वीडियो को। तो फ्रेंड्स, ये lehnga बनाने के लिए मैंने ये होल साड़ी लिया है। मतलब फ्रेंड्स, ये पूरी साड़ी का यूज़ मैंने किया है। इसी साड़ी के अंदर हमने ब्लाउज़ भी बनाना है और यानी इसकी चोली भी बनाना है और lehnga भी तैयार करना है एक साड़ी के अंदर। तो पहले हमें इसकी साड़ी की डिटेलिंग आपको बता देती हूँ फ्रेंड्स कि ये इस साड़ी के ऊपर चेक्स में सेल्फ डिज़ाइनिंग किया हुआ था। तो आप देख सकते हैं जिस तरह किस तरह है ये। और दोनों साड़ी के दोनों साइड से इस तरह के बॉर्डर बने हुए थे। तो मैंने एक मीटर यहाँ पर कट करके निकाल लिया है। इसको चोली बनाने के लिए यूज़ करेंगे इस साड़ी के एक मीटर फैब्रिक का। और जो इस पल्लू का पार्ट था वो कुछ इस तरह था जिसे मैंने कट करके निकाल दिया है। अब सारी चोली के लिए और पल्लू का पार्ट निकालने के बाद लगभग हमारे पास फोर मीटर फैब्रिक बचता है। तो अगर आप इस तरह का lehnga बनाना चाहते हैं फैब्रिक में तो आप चार मीटर कपड़े का यूज़ कर सकते हैं इस तरह का lehnga क्रिएट करने के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक साइड के बॉर्डर से मैंने यहाँ पे मेज़र करके देखा तो ये फोर्टी वन इंचेस आ रहा था। हमें एक साइड का बॉर्डर चाहिए, दूसरे साइड का बॉर्डर हम निकाल देंगे। तो lehnga बनाने के लिए फ्रेंड्स, आप चाहें तो अगर आपको लेंथ कम पड़ रहा है तो एक साइड से और यहाँ पर बॉर्डर निकाल के आप नीचे जॉइंट करके इसकी लेंथ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। पर यहाँ पे हमें हमारे मेज़र के अकॉर्डिंग हमें फोर्टी थ्री तैयार चाहिए lehnga, जिसमें से हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे फोर्टी वन इंच बॉर्डर निकालने के बाद में आता है। तो यहाँ पे मैंने इस बॉर्डर से, हमें इस बॉर्डर का कोई यूज़ नहीं करना है, इस वजह से हमने यहाँ पे हाफ इंच इस बॉर्डर का भी ले लिया cutting करने के टाइम, ताकि वो सिलाई में चले जाए और हमारे पास फोर्टी इंच तैयार आ जाए। यहाँ पर हम तीन इंच का हम बेल्ट रख देंगे, तीन ढाई इंच तक का। तो फिर हमारे पास जितना हमारी मेज़रमेंट है उसके अकॉर्डिंग हमारी लेंथ पूरी हो जाएगी। यहाँ पे आपको मैंने मेज़र करके दिखा दिया है फ्रेंड्स कितना आ रहा है। इसकी लाइनिंग के लिए मैंने क्रेप फैब्रिक यूज़ किया है थ्री पॉइंट फाइव मीटर, जिसे हमने अम्ब्रेला कट में कट कर लिया है। और अब हमारे पास जो साड़ी का कपड़ा मेन फैब्रिक था उसके ऊपर हम प्लेटिंग कर लेंगे। और प्लेटिंग करने के बाद सिंपली जो अम्ब्रेला कट हमने लाइनिंग किया है, कट किया है, उसके ऊपर इस तरह स्टिच कर लेंगे, जैसा कि आपको वीडियो में मैं दिखा रही हूँ। इस तरह स्टिच करने के बाद में फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह हमें इसके साइड में फिटिंग लगाना है। तो साइड की फिटिंग के लिए फ्रेंड्स हमें लाइनिंग का और मेन फैब्रिक पकड़ते हुए इस तरह स्टिच कर लेंगे अलग-अलग से। और फिर स्टिच करने के बाद वहाँ पे हमने दस बारह इंच तक का लंबा इस तरह हमने एक जिप अटैच करना है। आप चाहे नॉर्मल जिप अटैच कर सकते हैं या फिर इनविजिबल जिप भी अटैच कर सकते हैं। जिप अटैच करने के बाद नीचे की हमने सिंपली दोनों पकड़ के इस तरह स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने लाइनिंग का कपड़ा लिया है जिसका डबल फोल्ड करने के बाद थ्री इंच में यानी टोटल सिक्स इंच चौड़ा फैब्रिक लेने के बाद में हमने इस तरह कट कर लिया है। यहाँ पे मैं फ्रेंड्स इसकी लंबाई नहीं बता रही हूँ क्योंकि हम इस तरह कटिंग करने के बाद में यहाँ पे हम लंबाई मेज़र करके हमारे वेस्ट के अकॉर्डिंग बेल्ट लगाएंगे। अब लाइनिंग के फैब्रिक पर हम मेन फैब्रिक रखकर इस तरह दोनों साइड से स्टिच कर लेंगे। स्टिच स्टिच करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे मैं कैनवस यूज़ नहीं कर रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पे बुकरम या कैनवस पेपर का यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं मेज़रमेंट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स डबल करके मैंने मेज़र किया है तो यहाँ पे हमारा फिफ्टीन इंच आ रहा है, यानी डबल इसका थर्टी इंच वेस्ट है। तो फ्रेंड्स हम इसी तरह हम बेल्ट को भी मेज़रमेंट करके साइड में फोल्ड करके और इस तरह गोलाई में लगा देंगे। यहाँ पे दो इंच मैं एक्स्ट्रा ही हमेशा लगाती हूँ ताकि इनकेस फ्यूचर में अगर हमें टाइट लूज़ करने की ज़रूरत पड़ जाए वेस्ट में तो वहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं। और सिलाई मारने के बाद में ये फाइनल लुक है फ्रेंड्स। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपको अच्छा लगा तो एक बार ट्राई करिए ज़रूर। पहनने के बाद ये बहुत ही हसीन लगता है फ्रेंड्स, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, रियल में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बना था। इसके साथ जो मैंने ब्लाउज़ बनाया उसका short video मैंने अपलोड कर दिया अपने चैनल पे, तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप जाके वहाँ पे भी देख सकते हो। तो फ्रेंड्स कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट ज़रूर करें और अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.